हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि सैमसंग फ़ोन के कैमरा सेटिंग्स के बारे में, ठीक है गाइस। अगर आप लोगों को कैमरा सेटिंग्स के बारे में ज़्यादा पता नहीं है तो आज मैं कैमरा सेटिंग्स के बारे में बताने वाला हूँ गाइस, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो है मैं मेरा जो फ़ोन का मॉडल नंबर है मैं दिखा लेता हूँ आप लोगों को एक बार। आप लोग देख सकते हैं मेरे पास एक सैमसंग का गैलेक्सी ए फोर्टीन फाइव जी का फ़ोन है। तो इस फ़ोन में जो है मैं आप लोगों को आज कैमरा सेटिंग दिखाने वाला हूँ। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो है यहाँ पर आप लोगों को कैमरा को ऑन कर लेना है। कैमरा को ऑन करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारा यहाँ पर सेटिंग्स आप लोगों को दिख रहे होंगे, लेकिन आप लोगों को अगर पता नहीं है कि कौन सा सेटिंग क्या है तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ गाइस। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पोर्ट्रेट लिखा हुआ है गाइस। अगर आप पोर्ट्रेट पे क्लिक करेंगे तो बैकग्राउंड ब्लर वाला फ़ोटो आप लोग इस पोर्ट्रेट मोड से खींच सकते हैं गाइस। और यहाँ पर जो है आप लोग बैकग्राउंड ब्लर को कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं इफेक्ट स्ट्रेंथ से, ठीक है गाइस। उसके बाद ये तो नॉर्मल फ़ोटो हो गया गाइस। यहाँ से आप लोग नॉर्मल फ़ोटो जो है वो खींच सकते हो यहाँ से। इसमें भी गाइस देख सकते हैं ऊपर के साइड में ये वाला ऑप्शन देख सकते हैं, झड़ी का ऑप्शन। इस पर अगर आप क्लिक कर दोगे और अगर फिल्टर पे क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर से आप जो है आप लोग नॉर्मल फ़ोटो में फ़िल्टर्स भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है गाइस। तो उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो है फुल साइज़ अगर आप लोगों को फ़ोटो खींचना है तो यहाँ पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे फुल पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद जो है आपका कैमरा जो है एकदम फुल साइज़ का फ़ोटो खींच लेगा, ठीक है गाइस। उसके बाद फुल साइज़ पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर एक 50 मेगापिक्सल का ऑप्शन है। मेरा कैमरा जो है 50 मेगापिक्सल का है, तो अगर मैं यहाँ पर 50 मेगापिक्सल पे क्लिक कर दूंगा तो अभी जो मेरा कैमरा है वो 50 मेगापिक्सल का कैमरा हो गया है। अभी जो फ़ोटो खींचेगा ये 50 मेगापिक्सल के कैमरा से खींचेगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं टाइमर का ऑप्शन है, यहाँ से आप लोग टाइमर लगा सकते हैं दो सेकेंड, पाँच सेकेंड, दस सेकेंड तक का, और फ़ोटो खींच सकते हैं टाइमर लगा के। और यहाँ देख सकते हैं एक फ्लैश लाइट का ऑप्शन है, यहाँ से जो है आप लोग रात को फोटो फोटो खींच सकोगे फ्लैश लाइट ऑन करके। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं वीडियो का ऑप्शन है, यहाँ से आप वीडियो कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर अगर क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन है गाइस। प्रो मोड है, पेनोरामा मोड है, food, night, macro, slow motion, hyper lens. तो इस सब मोड के मोड को यूज़ करके जो है आप लोग फ़ोटो खींच सकते हो। उसके बाद अगर हम सेटिंग्स की बात करें तो यहाँ पर हम सेटिंग्स पे क्लिक कर देते हैं। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद गाइस देख सकते हैं यहाँ पर स्कैन क्यू आर कोड का ऑप्शन है, वाटर मार्क है, वाटर मार्क भी आप लोग लगा सकते हो गाइस। यहाँ पर वीडियो स्टेबलाइजेशन का ऑप्शन है गाइस, वीडियो जो है वो ज़्यादा हिलेगा नहीं अगर ये ऑप्शन आप लोगों का ऑन रहेगा तो। तो यही सेटिंग्स है गाइस। और अगर आप लोगों को सेटिंग्स को रीसेट करना है तो यहाँ पर से आप लोग रीसेट कर सकते हो गाइस। देख सकते हैं रीसेट सेटिंग्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दोगे तो आपका कैमरा सेटिंग्स जो है वो रीसेट हो जाएगा।
तो ज़्यादा तो और कुछ नहीं गाइस, यहाँ से आप लोग सेल्फी को ऑन कर सकते हो। इस पर अगर हम क्लिक कर देंगे तो सेल्फी जो है वो ओपन हो जाएगा, देख सकते हैं। तो यही सेटिंग्स है गाइस, सैमसंग के कैमरा में ज़्यादा फीचर्स नहीं देते हैं सैमसंग वाले। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।